दोस्तों कई बार आपने SEO tips and tricks के बारे में सुना होगा बट क्या वो tips and tricks long term basis पे काम करती हैं? तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं तीन important task की जो कि आपकी website पे आपको ज़रूर perform करने चाहिए 2018 में दोस्तों शुरुआत करते हैं page speed को increase करने से recently Google ने announce किया है कि July 2018 की शुरुआत से mobile page speed factor होगा mobile search results के लिए तो दोस्तों अगर आपको इस चीज़ के बारे में detail video चलिए तो आपको i button में link मिल जाएगा तो जितना जल्दी आपकी website का page load होगा उतना जादा visitors आपकी website पे time spend करेंगे और हो सकता है कि वही visitors convert हो जाएं customers में तो आपको ये देखना होगा कि आपकी website load होने में कितना time ले रही है तो ये सारी details आप check कर सकते हैं online बहुत सारी websites available हैं जैसे pingdong.com तो दोस्तों आप कुछ तरीकों की बात कर लेते हैं जिनसे कि आप अपनी website का load time improve कर सकते हैं तो दोस्तों सबसे पहली और सबसे important चीज high performance web hosting चूज करें images को compressed form में upload करें अपनी website पे server cache, browser cache और gzip compression का use करें कम से कम CSS और javascript file का use करें दोस्तों दूसरा important task आता है social link building तो दोस्तों जितनी ज़्यादा presence आपकी brand की online होगी उतने ज़्यादा chances होगे आपकी website को organic results में show होने के अब इसको improve करने के लिए आप अपनी social profile को link कर सकते हैं अपनी website से cross sharing कर सकते हैं अपने content को अपनी industry और service से related और content को regularly share करें online cross sharing करेंगे platforms के बीच में जैसे कि अगर आपने कोई blog post लिखी अपनी website पे उसको आप social media profiles पे आप share कर सकते हैं और अगर social media profile पे आप कुछ चीज़ें share कर रहे हैं तो उसको आप include कर सकते हैं अपनी website पे तो इस चीज़ को अगर summary में समझा जाए तो जितने जादा links आप create करेंगे जितनी जादा presence आप दिखाएंगे online उतने जादा results आपको google search में दिखेंगे अपने brand के दोस्तों तीसरा और important task काता है videos create करें अपने brand से related SEO को improve करने के लिए दोस्तों video एक important tool है digital marketing में जैसे कि website और social profile होना बहुत जादा जरूरी है उसी तरीके से video आपके brands related होना बहुत important है दोस्तों video help करता है brand को आसानी से समझने में plus interested रखता है आपके visitors को आपकी website पे और google भी user engagement को positively देखता है जो की help करता है आपको gain करने में organic results और secondly YouTube पे videos को publish करने से आपको मिलती है larger audience Google search results से दोस्तों आप देखते हैं कि video किस तरीके से help कर पाएगा आपकी SEO में तो दोस्तों video create करें अपने products related questions के बारे में, services के बारे में और industry के बारे में और most important YouTube video को खुद की website पे जरूर embed करें तो दोस्तों ये थे तीन simple tasks जिनको कि आपको अपनी website पे जरूर perform करना चाहिए 2018 में तो दोस्तों आज की इस video में बस इतना ही thank you so much for watching this video and I hope कि ये video आपको पसंद आया होगा तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आया हो please like करिये, share करिये, comment करिये और subscribe तो जरूर करिये this is Anurag, signing out